हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे सैमसंग के स्मार्टफोन में या दूसरे किसी भी कंपनी का स्मार्टफोन है, सभी में आजकल आपको एक वर्चुअल मेमोरी यानी कि RAM PLUS दी जाती है, यानी कि एक्सटेंड रैम दी जाती है। तो वो क्या है उसके बारे में हम बात करेंगे। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो, यहाँ जो मेरा सैमसंग का स्मार्टफोन वो नोट ट्वेंटी अल्ट्रा है। तो हाल ही में इसमें बीटा अपडेट मिला है। तो बीटा अपडेट में यहाँ मुझे ऐड हुआ है RAM PLUS. तो वो कैसे जानोगे, सेटिंग्स में जाइए। सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ आपको बैटरी एंड डिवाइस केयर उसमें जाइए। उसमें जाने के बाद यहाँ मेमोरी शो करेगी। तो मेमोरी में चेकिंग के बाद आपको शो करेगा यहाँ, तो यहाँ आप चेक कर सकते हो RAM PLUS, तो यानी कि वर्चुअल मेमोरी चार जी बी रैम दी जाती है। वो कैसे आई, यहाँ अपडेट तो होकर आपको डायरेक्टली चार जी बी रैम डायरेक्टली आपके स्मार्टफोन में ऐड तो नहीं हो जाती, क्योंकि जो रैम होता है वो एक कंपोनेंट होता है। जैसे तो जैसे कि आप देख सकते हो ये जो है वो रैम है, तो एक कंपोनेंट है जो स्टोरेज के साथ आता है। जैसे कि आप देख सकते हो ये मेरी टू जी बी की रैम है मेरे पीसी के लिए। इसमें भी आपको ट्वेल्व जी बी रैम शो करेगी, जो एक्चुअल रैम होती है, रैंडम एक्सेस मेमोरी। तो रैंडम एक्सेस मेमोरी यानी कि किसी भी एप्लीकेशन को लोड करने में या ऑपरेट करने में जो वर्क करता है वो वर्क करती है, वो आपकी एक्चुअल रैम वर्क करती है, यानी कि रैंडम एक्सेस मेमोरी। और ये RAM PLUS क्या है, वो आपकी एक स्टोरेज है, यानी कि मान लीजिए आपका स्टोरेज इंटरनल स्टोरेज one twenty eight G B है, वन ट्वेंटी एट जी बी में से चार जी बी आपकी RAM PLUS हो गई, यानी कि वर्चुअल मेमोरी हो गई, तो आपकी स्टोरेज हो गई वन ट्वेंटी फोर जी बी। ये वर्क कब करता है, कैसे आप इसका यूज़ कर सकते हो, तो इसके बारे में हम जानेंगे। तो सबसे पहले हम जान लीजिए कि आपकी रैम जो है उसकी स्टोरेज कम हो चुकी है, उसकी लिमिट हो चुकी है एक्सेस में। अगर बैकग्राउंड में बहुत सारी एप्लीकेशन चल रही है तो उसकी जो आपकी रेगुलर रैम है उसकी एक लिमिट होती है, लिमिट के बाद वो ऑपरेट नहीं कर सकते, यानी कि आपका फ़ोन हैंग होने शुरू हो जाएगा। लेकिन जो बैकग्राउंड में एप्लीकेशन चल रही है वो उस टाइम स्टोर होगी आपकी इस वर्चुअल मेमोरी में, यानी कि RAM PLUS में। वो एक्सेस नहीं करेगी, लेकिन बैकग्राउंड में चलने के लिए वो स्टोरेज देती है इस मेमोरी में। तो इस तरह आप किसी भी स्मार्टफोन में जो आपके बैकग्राउंड के एप्लीकेशन है वहाँ आपको स्टोर करती है, ना कि लोड करती है या ऑपरेट करती है, लेकिन वहाँ स्टोर करती है ताकि आपकी जो रेगुलर रैम दी जाती है उसको फ्री स्पेस मिले, ताकि वो एप्लीकेशन एक्सेस कर सके। दूसरी भाषा में मैं आपको बात करूँ तो चलिए अगर हम कोई एप्लीकेशन ले लेते हैं, चलिए हम ले लेते हैं कैलकुलेटर। तो कैलकुलेटर बैकग्राउंड में कोई टास्क नहीं होता, यानी कि वो बैकग्राउंड में चलता नहीं है, उस टाइम वो स्टोरेज होगा आपका वर्चुअल मेमोरी में, ना कि आपकी जो रैंडम एक्सेस मेमोरी है उसमें सेव नहीं होगा, उसमें बैकग्राउंड में नहीं वर्क करेगा। लेकिन जो आपकी RAM PLUS है, जो वर्चुअल मेमोरी दी जाती है उसमें वो बैकग्राउंड में सेव रहेगा, ना कि आपकी रेगुलर मेमोरी में। तो यहाँ ये कुछ अपडेट दी जाती है सैमसंग के स्मार्टफोन और दूसरे कंपनी के स्मार्टफोन भी आजकल वर्चुअल रैम आपको दी जाती है। तो इस तरह आप वर्चुअल रैम का यूज़ कर सकते हो। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, कमेंट जरूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thanks for watching.